हेलो एवरीबॉडी, आज हम खेल रहे हैं दोबारा से Ranch Simulator. तो लास्ट एपिसोड में हमने तीनों खजाने ढूंढ लिए थे, जिसके बदले में हमें 2500 डॉलर मिले थे। मतलब पूरे खजाने ढूंढने के लिए मेरे को सिर्फ और सिर्फ आधा घंटे से भी कम समय लगा और आधा घंटे के अंदर हमने 2500 डॉलर बना लिए। साथ ही साथ लास्ट एपिसोड में एक और ऑयल रिग रेडी हो चुकी है और उसके लास्ट एपिसोड में अगर नहीं देखा तो ज़रूर चेक करना। फाइनली हमारी दोनों की दोनों ऑयल रिग रेडी हो गई है। अब हमारे दो एसेट रेडी हो गए, मतलब तीन एसेट्स रेडी हो गए, दो ऑयल रिग हो गई और एक ये मुर्गियों का फार्म हो गया। मतलब यहाँ पर मेरे को कुछ नहीं करना है, ये लोग को तो टाइम टू टाइम खाना देना है और दोनों भी जो ऑयल रिग है वहाँ पर कंटिन्यूसली ऑयल निकलता रहेगा। वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मेरे को डीजल का ख्याल रखना है, जो हर कुछ टाइम में हम अपनी ऑयल रिग जाएंगे और ये जेरी कैन को फुल करेंगे और उसके अंदर पेट्रोल डालते रहेंगे, क्योंकि हज़ार लीटर की तो ऑयल रिग की कैपेसिटी है, तो वहाँ से तो अपने को अनगिनत पैसा आता रहेगा। आज का टारगेट ये है कि आज हम फाइनली पिग का फार्म बनाना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि अभी हमारे पास में है सत्रह सौ सिक्सटी टू डॉलर। मैं सोच रहा हूँ इसके अंदर से ना साढ़े सात सौ डॉलर मतलब नई वाली चेन सॉ जो है उसके अंदर खर्च कर दूं, क्योंकि जो मेरी पुरानी वाली चेन सॉ है ना ये रखी हुई है, ये बहुत ज़्यादा टाइम लेती है और नए वाले प्लैंक्स मैं ख़रीदना नहीं चाहता, क्योंकि बत्तीस डॉलर की सिर्फ आठ लकड़ियाँ मिल रही है जो कि बहुत ज़्यादा महंगी है। मेरे हज़ार डॉलर ना बचे हुए हज़ार डॉलर या फिर पूरे सत्रह सौ डॉलर ना एक बार्न हाउस बनाने के अंदर ही लग जाएंगे। और अभी नई वाली मशीन परचेस करने से पहले ना एक काम करता हूँ, जो मेरे पास में ये जो ड्रम्स रखे हुए हैं पीछे, ये जाकर हम पहले वहाँ पर रख देते हैं अपनी जो दूसरी वाली ऑयल रिग है। राइट साइड में एक ऑयल रिग है और लेफ्ट साइड में एक ऑयल रिग है। लेफ्ट वाली कौन सी, गैस स्टेशन के पास वाली, और राइट वाली है हार्डवेयर स्टोर के पास वाली, ठीक है। अगर सोचो कुछ दिन तक मैंने उसमें से ऑयल अगर नहीं निकाला और एक टाइम में पूरा ऑयल निकाल के और अगर मैंने बेच दिया ना, तो अपने को बीस हज़ार डॉलर के आसपास दोनों रिग से टोटल कमाई हो सकती है, ठीक है, बीस हज़ार डॉलर। तो तुम लोग मेरे को कमेंट करके बताना कि मैं बीच बीच में अगर मेरे को पैसे का नीड होगा मैं बीच बीच में ऑयल निकालता रहूँ या फिर पूरा एक एक हज़ार डॉलर वैसे होने के लिए तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। साथ ही साथ ही अंकल का टास्क भी कंप्लीट कर के देना है, कर देंगे कर देंगे वो भी टास्क कंप्लीट कर देंगे। अभी उसको इतना सीरियसली नहीं ले रहा हूँ क्योंकि इतनी मेहनत करने के बाद में भी ना अपने को सौ डेढ़ सौ डॉलर एक सौ बीस डॉलर कुछ मिलेगा। ये दोनों के दोनों बैरल इधर रख देते ताकि भाई। और एक चीज़ ये भी चेक कर रही मेरे को, क्या अभी कितना ऑयल जमा हुआ है? चौदह लीटर तेल आया है खाली, बस चौदह लीटर के अंदर तो कुछ होने नहीं वाला। ये सौ की कैपेसिटी है। एक जो बैरल है हमारा ये एक टाइम में पचास ऑयल जमा करता है, टोटल ये हो गए सौ। इसके अंदर थर्टी थ्री लीटर अभी पेट्रोल। एक काम करता हूँ ना, थर्टी थ्री क्यों, मेरे पास जेरी कैन के अंदर देखो कितना सारा पेट्रोल है, मैं इसकी टंकी कर देता हूँ अभी फुल, और यहाँ से फिर ना कुछ टाइम के लिए अपना टेंशन हो जाएगा ख़त्म। देखो दोबारा से पचास लीटर साठ लीटर जितना भी ये कर दिया ना, बहुत दिन तक अपने को ऑयल निकालने की ज़रूरत नहीं। और जब यहाँ पर आ ही गए तो दोबारा से अपनी कार की भी टंकी फुल कर लेते हैं और जो हमारे पास में जेरी कैन है इसको भी फुल करके लेकर चलते हैं। पहले तो मेरा मन कर रहा था कि मैं सीधा लकड़ी ये परचेस कर लूँ, पूरे प्लैंक्स परचेस कर लूँ और वो रेडी कर लूँ, अपना बान हाउस बना लूँ मतलब। फिर मैंने सोचा कि इतना सारा पैसा प्लैंक्स के अंदर क्यों खर्चा करूँ, थोड़ी सी अगर मैं मेहनत कर लूँगा तो पैसे भी बच जाएंगे और नई वाली चेनसो भी आ जाएगी, साढ़े सात सौ डॉलर का इन्वेस्टमेंट वहाँ लग जाएगा, बट हमारा बान भी रेडी हो जाएगा। मतलब लो कॉस्ट के अंदर थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे तो हमारा एक नया पिग फार्म रेडी हो जाएगा, जिसका रिटर्न अपने को बहुत ज़्यादा ही खतरनाक मिलने वाला है। मतलब जितना हम ऑयल से नहीं कमा रहे हैं ना एक टाइम में, ऐसे सुना हूँ मैंने, हम सिर्फ पिग से और दूसरे उससे कमा लेंगे, बट वो तो आप प्रैक्टिकल करेंगे तब ही पता लगेगा। अब चलते फटाफट से जा करना वो वाली मशीन परचेस कर लेते हैं, क्योंकि वो मशीन परचेस करना सच में भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। यार ये सीमेंट वगैरह घर ही रख के आता तो ज़्यादा बेटर होता, क्योंकि अभी बज रहे सुबह के पौने ग्यारह और शायद से आज का पूरा दिन हम अपने फार्म पर ही रहने वाले, अपने रेंच पर ही रहेंगे, क्योंकि बार्न हाउस बनाने के लिए ना काफ़ी ज़्यादा अपने को देर लग जाएगी। अभी जो हम टेबल सॉ यूज़ कर रहे हैं वो ये दो सौ डॉलर का, मेरे को तो लग रहा है इससे भी ज़्यादा सस्ता है, बट अभी जो हम परचेस करने वाले हैं वो है सात सौ पचास डॉलर की भाई। उसके बाद में मेरे पास पैसे कितने बचने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ नाइन एट्टी सेवन डॉलर, जिसको हम बहुत ही देख समझ के सोच समझ के खर्च करने वाले हैं। और एक बहुत ही ज़्यादा मेरे को इंपॉर्टेंट बात बतानी है आप लोगों को कि देखो अभी रेंच की सीरीज चल रही है चैनल पर, ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी ज़िंदगी मैं ranch simulator ही खेलता रहूँगा, ठीक है। गेम के अंदर अपडेट आए थे, बहुत सारी चीज़ें ऐड हुई है, बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, इसलिए मैंने दोबारा से रेंच की सीरीज़ कंटिन्यू किया हूँ। बट इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी ज़िंदगी में रेंच ही खेलता रहूँगा, दूसरे गेम्स के भी एपिसोड मैं अपलोड कर रहा हूँ तो वो भी इंजॉय कर रहा हूँ, बीच बीच में इसके भी एपिसोड अपलोड करता रहूँगा, मतलब बारी बारी चीज़ें चलती रहेगी। क्योंकि अभी रेंच चल रहा है, इसके अंदर हम अपग्रेड वगैरह कर लेंगे, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद में कुछ करने के लिए बचेगा नहीं। जितने भी फार्म्स है वो बना लेंगे, फार्मिंग स्टार्ट कर देंगे, मतलब सारे काम कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद में मैं दिखाऊंगा क्या कुछ अपग्रेड करने के लिए और खेलने के लिए कुछ होना भी तो चाहिए, इसीलिए अभी रेंच चल रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि पूरी ज़िंदगी रेंच चलता रहेगा। बस ये बात मुझे आप लोगों को बतानी थी। अब लकड़ी काटने से पहले इधर साइड में एक ब्लूप्रिंट रेडी कर लेते हैं, ठीक है। ये है बान का फ्रंट वाला हिस्सा, बहुत देख के लगाना पड़ेगा अपने को, ठीक है। और लाइन अगर मैच हो जाती तो सही काम हो जाता, I guess इतना सफिशेंट होगा, है ना। थोड़ा गैप रखेंगे ही हम बीच में, और पीछे की जो लकड़ी है वो तो मैं हटा दूंगा, और एकदम ऐसे बिल्कुल बड़े बड़े बाने बनाने वाले हम, ठीक है। थोड़ा क्रॉस हो गया I guess, ये है लग तो रहा है मेरे को क्रॉस हो गया, नहीं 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 बिल्कुल परफेक्ट चाहिए मुझे। I guess ये बराबर होने वाला है। वेरी वेरी नाइस, बस थोड़ा सा आगे आ चुका है, अब शायद से बराबर हो सकता है, अब थोड़ा सा पीछे हो गया, ये परफेक्ट है बिल्कुल। अब देखेंगे तो Yes, very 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 nice. बिल्कुल बड़े बड़े मिडल सेक्शन नहीं चाहिए अपने को, ठीक है। नॉर्मल मिडल सेक्शन होने वाले अपने बांध के, कोच ऐसा अतरंगी बांध नहीं बनाने वाले हम, खूबसूरत बनाएंगे, अच्छे डिसेंट लुकिंग बांध बनाने वाले। और जहाँ तक मेरा ख्याल है इतना सफिशिएंट हो जाएगा, है ना। I guess इतना बराबर, इसको और पीछे तक नहीं लेते अब। इसके अंदर बहुत सारे पिग्स आ जाने चाहिए, या फिर पीछे भी फ्रंट ही लगाऊँ। हाँ पीछे भी फ्रंट ही लगा रहा हूँ मैं, बान का बैक नहीं लगा रहे हम पीछे, क्योंकि अपने को दो एंट्री मिल जाएगी ना फिर उसके अंदर बान में एंटर करने के लिए, है कि नहीं। देखो इतना बड़ा बान सफिशिएंट रहेगा। यहाँ पर ना एक काम करेंगे, अभी मैंने डिसाइड नहीं किया हूँ, यहाँ पर सिर्फ प्रोडक्शन वाले पिग्स रहने देंगे, जिससे मतलब दो पिग लेके आगे दो के पचास सौ पिग कर लेंगे। एक तो वो पिग्स रखेंगे यहाँ पर, वैसे मार कुटाई वाले पिग्स भी रखेंगे। मतलब मैं ऐसे सोच रहा था पहले कि एक बान बना लूँ जहाँ पर सिर्फ प्रोडक्शन वाले पिग्स काम में आएंगे। जैसे हम दो पिग्स लेके आ रहे हैं, उसके बाद में धीरे धीरे इनकी क्वान्टिटी बढ़ रही है, फिर वो पिग्स को हम बेच रहे हैं। बट उसका तो कोई सीन ही नहीं बनता, क्योंकि पिग से कोई भी चीज़ नहीं निकलती, पिग्स को सीधा अपने को मार तोड़ के बेचना होता है, तो कोई सेंस नहीं बनता। इतना सफिशिएंट हो जाएगा, इसके अंदर बहुत सारे पिक्स आ जाएंगे। Let's go, अब चलते हैं फटाफट से। सीमेंट को ना मैं बाजू के इसमें रख देता हूँ, ये हमारा ना स्टोर रूम होगा। पहले मैं सोचा था एक स्टोर रूम बनाऊंगा डेडिकेटेड, बट ये सफिशिएंट है। ये वाला ऑलरेडी रूम बना हुआ है ना, यहाँ पर पूरा का पूरा ना सामान, ओ दो प्लैंक पड़े ना मेरे पास, अलग से जगह बनाने की ज़रूरत ही नहीं, इसी रूम के अंदर पूरा काम हो जाएगा। अब कितने कितने लगेंगे यहाँ पर लगने वाले हैं भाई उन्नीस प्लैंक्स, ठीक है। और ये मिडल में मिड लग गया। पहले कॉलम खड़े कर लूँ क्या सारे के सारे, क्या बोलते हो? कॉलम को इतना ज़्यादा प्लैंक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ देखो एक साइड का पूरा ऑलमोस्ट, एक जो छोटा सा सेक्शन है उसका एक साइड ऑलमोस्ट हो गया है। फिर एक काम करते हैं, बारी बारी लाइन से चलते हैं ना, क्यों बीच बीच से कहीं से भी काम करना। बस तीस सेकंड पहले देख रहे हो पूरी धूप निकली हुई थी, अचानक से बारिश चालू हो गई। चलो ठीक है, अब क्या ही कर सकते हैं, बारिश में ही काम कर लेंगे, है कि नहीं। अरे इधर तो एक लकड़ी लगाते पूरा अगवाड़ा पिछवाड़ा रेडी हो जाएगा। तो एक काम करते रुक जाओ, अब सिर्फ बचेगा कॉलम का काम और छत का काम ना। तो पहले पहले पूरी की पूरी बाउंड्रीज वगैरह रेडी कर लेते हैं। और अच्छा खासा बड़ा बांध बना हुआ है, ऐसे नहीं कि छोटा मोटा बांध बनाया हमने, काफ़ी ज़्यादा बड़ा बांध बना है। सौ मशीन को भी इधर फेंक दो। अभी मैं कार में जाकर सिर्फ और सिर्फ लॉग्स लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। स्लीपिंग बैग का भी अभी मेरे को नीड नहीं है, अभी सिर्फ जाएंगे और एक बारी में बहुत सारे लॉग्स लेके आएंगे। और एक सेकेंड एक सेकेंड, दिन निकला और मैंने अभी तक चेक ही नहीं किया हमारी। हाँ चलो इनके पास में पानी है और बचा कुचा पैसा ना, मैं सोच रहा हूँ बचे कुचे पैसे से ना मैं इधर और थोड़ी बहुत मुर्गी ऐड कर लूँ ताकि और अपने को वो तो चूजे की आवाज़ आ रही है? नहीं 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 नहीं, चूजे की आवाज़ नहीं हो सकती है ये। इसके अंदर से ये नॉर्मल वाला अंडा है, ठीक है। एक बार अंडे निकालूँ क्या? अंडे में से बच्चे बाहर नहीं आएंगे।
चलो तुम खाओ पियो, अंडा दो इधर और अंडे पड़े, अभी अंडों को रहने देते हैं। एक बार बस इधर से भी क्रॉस चेक कर लेता हूँ ना मैं, गलती से हो सकता है घर के अंदर अंडा दे दिया हो तो मस्त काम हो जाएगा। ओ फाइनली पहली बार भाई अंडा दिखा यहाँ पर, पहली बार। चार पैर और या फिर पांच मुर्गियाँ और खरीद लेंगे, एक सेट और खरीद लेंगे सेम कलर का, और उनको भी रख देते, थोड़ा सा ना स्पीड बढ़ जाएगी। बाकी चलते अब, चलो जाकर लकड़ी है बटरों के लेके आते हैं। प्लैंक्स तो मैं अपने घर के बाजू बनाने वाला हूँ। दो लॉक पड़े हुए यहाँ पर, जो माल मिल रहा है ये पहले का माल पड़ा हुआ है, उठाओ और मशीन के अंदर ठूसते जाओ। अब अपने को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा लॉक्स को प्लैंक बनाने के लिए, क्योंकि अब हमारे पास में लग्जरी चेन सॉ आ गई और एक नकली सस्ती कंपनी की चेन सॉ है। पहले वाली चेन सॉ के अंदर ना एक लॉक डालो और इंतज़ार करो, अब इंतज़ार करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये थोड़ा सा मेहनत का काम है, बट हमारे पैसे बहुत ज़्यादा बच जाएंगे। मेरे को तो ऐसा लग रहा है आठ सौ हज़ार डॉलर ना सिर्फ और सिर्फ प्लैंक्स के अंदर भाई खर्च हो जाते थे अभी अपने, अगर लो एफर्ट वाला काम अगर हम करते तो। तो अभी फ़िलहाल में मैंने इतने लॉक्स जमा कर लिया हूँ, इसके अंदर तो हमारा पूरा का पूरा बान शायद से रेडी नहीं होगा और लॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी, बट अभी इतने लॉक्स से हम काम चला लेंगे और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं लेकर आ जाऊँगा। सामने ना एक चीज़ चमक रही है, जब से धूप पड़ी है, पता नहीं यहाँ पर क्या ये हमारी बिल्ली तो नहीं है? प्लीज़ ऐसे ना हो, प्लीज़ ऐसे ना हो। कहाँ चली गई? या फिर शायद से हो सकता है धूप। नहीं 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 नहीं, मेरी बिल्ली, अलविदा मेरी बिल्ली। <laughs> इसको इतना ढूंढा मैंने, मेरे को कहीं नहीं मिली। अभी अचानक देख रहे हो रैंडम दोनों हमारे कुत्ता और बिल्ली दोनों चले गए। तब तक मैं कुत्ता और बिल्ली अभी नहीं परचेस करने वाला हूँ जब तक मैं उनकी जिम्मेदारी ना ले लूँ, उनके लिए डेडिकेटेड घर, खाना पानी की व्यवस्था, हर एक चीज़ पहले से मैं रेडी ना कर लूँ, तब तक तो भाई मैं उनका मतलब उनको हायर नहीं करने वाला, ना ही उनको पालने वाला हूँ, कुछ भी नहीं करने वाला। I guess इतने लॉक के तो अच्छे खासे प्लैंक्स बन जाएंगे, अच्छे खासे बन जाएगा भाई। चलो कोई ना, दोनों मशीनों को अलग अलग जगह पर सेट करते हैं। इधर से हाँ एक मशीन यहाँ, दूसरी मशीन यहाँ। चलो भाई इसके अंदर भी तेल डालना है, सबके अंदर, इसको भी चालू, इसको भी चालू, फटाफट से भाई पूरे के पूरे। देखो इसके अंदर कितना टाइम लग रहा है और ये वाली मशीन में कितना टाइम लगेगा। पहले तो एक काम करता हूँ यार, सारे के सारे उतार के नीचे रख देता हूँ। मेरा कुत्ता होता तो वो अभी हेल्प करता हमारी, बट नहीं है अभी कुत्ता तो क्या ही कर लेंगे। देख रहे हो ये पहला मशीन में मतलब पहला लॉग अभी रेडी हो ही रहा था, उतने में यहाँ पर देख रहे हो कितने सारे लॉग्स हो गए। जो हमारी पुरानी भंगार मशीन में एक लॉग रेडी हो रहा है, उतनी देर में यहाँ पर तीन तीन लॉग्स हो जा रहे भाई। तुम देख रहे हो कितनी ज़्यादा गोली रफ्तार है यहाँ पर। आप इंतज़ार नहीं करना अपने को कोई भी चीज़ का। चलो आप फटाफट से ना लॉग्स रेडी करता हूँ, पता नहीं कितने प्लैंक बन जाएंगे। इतने जितने हमने लॉग्स लेके आए इतने लॉग्स के तो अच्छे खासे प्लैंक बन जाएगा और उन प्लैंक से अच्छी खासी बॉर्डर रेडी हो जाएगी जहाँ तक मेरा ख्याल है। देखो पूरा भर गया भाई इधर। चलो सारे के सारे लॉग्स ख़त्म हो गए भाई। ये मशीन बंद और ये भी मशीन बंद।
कितने हो गए? ये एक स्टैक रेडी हुआ, ठीक है। देखते कितने टोटल स्टैक से रेडी हो रहे हैं। दो स्टॉक तो रेडी हो गई है, तीन स्टैक। अरे आजा भाई, टोटल एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्टैक्स रेडी हुए हैं। कोई बात नहीं, ज़्यादा कुछ हुए नहीं है। पाँच स्टैक मतलब एक के अंदर दो प्लैंक्स है, सॉरी आठ प्लैंक्स है एक के अंदर, और एक लॉक के दो प्लैंक्स बनते हैं। टोटल करके तुम ही बता देना मेरे को कमेंट में कितने हुए टोटल, <laughs> कितने प्लैंक्स हुए अभी हमारे पास। शायद से ऐसे लग रहा है कि जितने अभी हमने बनाए इसके अंदर ये बॉर्डर का काम कंप्लीट हो जाएगा। हाँ हो जाएगा, हो जाएगा। बचे कितने अभी? सिर्फ आठ और बचे। यार ऊपर की छत बनाने के लिए कितने कितने प्लैंक लगेंगे नहीं पता मेरे को। पहले फ्रंट और एंड इसका कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद ये इसको कितने उन्नीस प्लैंक या फिर, अरे ना ये तो कॉलम था ना, ये छत, अरे हाँ छत को भी तो ज़्यादा थोड़ी लगेगा, छत को भी तो एक ही प्लैंक लगता है। चलो हो जाएगा, अब बीस पच्चीस मिनट और लगेंगे, हो जाएगा, कोई ना कोई ना। आप भी फटाफट से रेडी करते हैं भाई।
Five minutes later.
चलो भाई, और इतने लॉग्स मैंने रेडी कर लिया, फटाफट से अनलोड कर लेते भाई पूरों को। अब की बार ज़्यादा टाइम नहीं लगा, फटाफट से मैंने कर लिए, अच्छे खासे हुए अब की बार तो भाई, सच्ची में भी काफ़ी सही हुआ है। चलो फटाफट से अब कंस्ट्रक्शन चालू करते हैं, सॉरी लॉग्स को प्लैंक बनाने का काम चालू करते हैं। बहुत सही इन्वेस्टमेंट किया मैंने अभी ये लग्जरी चेन सॉ परचेस करके भाई, वरना मेरे को ना डेढ़ से दो घंटे लग जाते बस ये इतना सा बान रेडी करने के लिए। पर चलो कोई ना, अगर मेरे पास पैसे ना भी होते ना तो भी मैं जाता, पहले हंटिंग करता, अंडे बेचता, कुछ तो जुगाड़ करते पैसों का, उसके बाद में फिर हम बान का काम चालू करते, क्योंकि फालतू की मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं ना। जब पता है ये ये चीज़ करेंगे इससे काम काफ़ी ज़्यादा स्पीड में हो जाएगा, तो फिर क्यों मेहनत करे बताओ। चलो सीन सेट, पूरे के पूरे प्लैंक्स बन गए भाई। इसके पता नहीं अब कितने स्टैक बनेंगे, चार तो अभी रेडी हो गए, बाकी इसके I guess हाँ ज़्यादा नहीं बने, पांच स्टैक बने बस। चलो ठीक है कोई ना, छत का काम चालू करते हैं। छत को तो कुछ भी टाइम लगेगा, सिर्फ और सिर्फ ये फाउंडेशन बनाने के लिए बहुत देर लग गई। बाकी कॉलम को भी I guess, column को भी, ये वाले कॉलम को भी ज़्यादा वो नहीं लगेगा। हाँ चलो ठीक है ठीक है, हो गया, डन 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 डन। जितने हैं अभी हमारे पास में इसके अंदर I guess पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा भाई, हो जाएगा। अगर सही देखे तो हो जाएगा, सही तरीके से देखे तो हो जाएगा। बट ना चलो कुछ ना कुछ तो कमी होगी, इतनी अच्छी हमारी किस्मत कहाँ है भाई, है मतलब सिर्फ बाजू के कॉलम के लिए टाइम लगा अपने को, बाकी तो देखो पूरा फटाफट से एकदम रेडी हो गया है, सिर्फ छत बची है बस। और यहाँ पर अभी गेट लगाना है, गेट के लिए मेटल वगैरह वो लगेगा। अरे बट I guess metal नहीं लगेगा गेट के लिए, गेट के लिए कुछ और लगता है ना, जो भी लगता है। देख लगा तुम्हारा भाई, तुम टेंशन मत लो, बस तुम इंजॉय कर रहे हो तो तुम्हें पता है क्या करना है, ठीक है। चलो सारी की सारी छतें रेडी हो गई है। I guess इतने के अंदर अगर ऊपर का काम हो गया तो फिर बहुत मस्त बात हो जाएगी ना। है इधर का पूरा रेडी हो गया, जो खांचा है जो बॉर्डर्स है वो पूरी हमने रेडी कर ली है, ठीक है। बांध की सिर्फ दरवाज़ा और बाहर थोड़ी बहुत फेंसिंग वगैरह वो लगेगी। चलो ये भी कंप्लीट। अब सिर्फ बचा है इधर का और हमारा बान। फाइनली हमारा बान रेडी हो गया है। वेरी वेरी नाइस। बान सेल्स ने बनाएंगे अंदर, जब हम गाय वगैरह परचेस करेंगे तब बान सेल्स बनाएंगे। बाकी इधर चाहिए मेरे को दो डोर, ठीक है। ये एक डोर इधर, एक डोर इधर, ठीक है। बान का बड़ा वाला दरवाजा, हाँ ये रहा ना, ये लो भाई, ये एक बान का दरवाजा यहाँ, एक बान का दरवाजा यहाँ। इसके लिए मेरे को सोलह प्लैंक नहीं, तीन मेटल लगेगा और सोलह प्लैंक लगेंगे। सोलह प्लैंक तो नहीं है, और इसके लिए मेरे को बारह प्लैंक और एक मेटल लगेगा। चलो ठीक है, मेटल लगेगा ही लगेगा। उधर मेरे पास में शायद से कुछ मेटल I guess पड़ा होगा शायद से, पता नहीं, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो ढाई तीन सौ डॉलर का मेटल खर्चा करके साथ पड़ा है, देखो थोड़ा बहुत मेटल खर्चा करके लेके ही आ जाना पड़ेगा। एक काम कर तो छोटे वाले को लगा देता ना, इसको एक मेटल लग रहा है क्योंकि यहाँ पर एक और इसको तीन मेटल, ठीक है। अब मेरे पास में पता नहीं कितने बचे हैं, दो बचे यार, एक मेटल की वजह से एक दरवाज़ा रह जाएगा भाई, बताओ। एक और होता ना तो हो गया था, सात मेटल के अंदर ही मेरा काम हो गया था। बाकी तो रात के अच्छा खासा अंधेरा हो गया। फ्रंट से तो पूरा का पूरा एरिया मैंने क्लियर कर दिया, थोड़ा सा इधर बैक साइड से भी थोड़े पेड़ जमा कर लेते ना भाई, सिर्फ फ्रंट ही फ्रंट से क्यों उठाना।
A few moments later.
ये तीसरी बार मैं इतने सारे लॉग जमा करके लेके जा रहा हूँ भाई। यार अभी रात होते होते धूप कहाँ से निकल गई? अच्छा सूरज ढल रहा है, ठीक है ठीक है ठीक है। मेरे को लगा मैं काम में इतना ज़्यादा बिजी हो गया कि अगला दिन भी निकल गया और मेरे को पता ही नहीं चला, बट ना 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 ऐसे नहीं होता मुन्ना। अभी तो ना भाई अपनी ऑयल रिग के अंदर ना काफ़ी अच्छा ऑयल जमा हो गया होगा, ठीक है। अभी हज़ार डॉलर का तो मेरे को ऐसा लग रहा है ना प्रॉफिट हो ही जाएगा दोनों का रिग का, अगर तेल मिला लेंगे ना इतने टाइम के अंदर तो भाई अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा, मैं गारंटी से बता रहा हूँ। देखते ही अभी ये बांध का काम कंप्लीट करते हैं, उसके बाद में ना फिर अगले दिन सुबह निकलते हैं और जाके दोनों जगह से पहले ऑयल कलेक्ट करेंगे, वहाँ की टंकी दोबारा से फुल करेंगे और फिर देखते हैं कितने दाम के अंदर सारा का सारा बिकता है। वैसे नई वाली मशीन को ज़्यादा एवरेज है, पुरानी वाली मशीन को नहीं, नहीं नई वाली मशीन को थोड़ा सा कम है शायद से। दोनों के अंदर टंकी फुल थी और पहले तेल पुरानी वाली नई वाली मशीन का ख़त्म हुआ है। वैसे अभी अपने को इतने सारे प्लैंक्स लगने वाले हैं नहीं, बट स्टिल मैंने ज़्यादा बनाकर मैं रख ले रहा हूँ अभी, नहीं तो बाद में काम में आ जाएगा, है कि नहीं। देखो कितने सारे आ गए भाई। ये लो भाई, ये पहला दरवाज़ा हमारा रेडी, ठीक है। बाकी इधर ही लग जाएगा कितने सारे, सोलह लग रहा है भाई, सोलह दो स्टैक तो सिर्फ ये दरवाजा ले ले रहा है, हैं? इधर पूरे प्लैंक लग गए, सिर्फ एक मेटल की कमी है। डिब्बा क्यों उठा लिया अबे नूबड़े। इधर का तो डोर रेडी हो जाएगा यार। एक मेटल के लिए मेरे को पूरा का पूरा मेटल का वो खरीद के लेके आना पड़ेगा, बट चलो एक्स्ट्रा में भी पड़ा रहेगा मेरे पास में, तो क्या ही हो जाएगा। इसको हटा देते हैं और पूरे प्लैंक खत्म हो गए इसकी ऐसी की तैसी। ये दरवाजे का काम रह जाएगा, मेरे को और लेके आना पड़ेगा भाई अभी जाकर। बारह प्लैंक्स यहाँ लग रहे हैं, इधर आठ और चाहिए, ठीक है। आसपास से लकड़ी उठा के लाता हूँ और दोनों को फटाफट से रेडी करते हैं। I guess अभी जितने लॉग्स मैंने जमा किए वो इतने सफिशिएंट हो गए इसके अंदर, तो भाई हो जाएगा, बहुत है ये, बहुत सारे जमा कर लिया मैंने। और ये जो लकड़ी के टुकड़े पड़े हुए हैं ना, ये ऐसे छोटे छोटे, इनको हटाना भूल जा रहा हूँ मैं, उनको हटाना ज़रूरी है, बार बार ना ठुकते रहेगी गाड़ी उससे अपनी। चलो ठीक है, मशीनें हो जाओ रेडी फटाफट से। बहुत काम करना है, बहुत तरक्की करना है, बहुत आगे जाना है, रेंच का नाम रोशन करना है, ठीक है। अब हो गया है पूरा पूरा अंधेरा, वैसे देख रहे हो हैं कितना ज़्यादा डरावना सीन हो गया अभी भाई साहब। जस्ट इमेजिन पीछे से भालू आकर पकड़ लिए गया, हमारी हमें पकड़ लेगा तो हो जाएगा हमारा काम भाई। ये वाली मशीन में तो तेल भी खत्म होगा भाई, मेरे को तेल डालना पड़ेगा दोबारा से इसके अंदर। चलो ठीक है कोई ना, डाल देंगे, बहुत पैसा है तुम्हारा भाई के पास। चलो भाई फाइनली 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 काम हो गया है कंप्लीट। इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद में भाई, बहुत ज़्यादा, सच्ची में भी बहुत ज़्यादा मेहनत लग गई है। इधर का तो सीन नहीं है कुछ, बस अपने को इधर कुछ ये वाला दरवाज़ा, फाइनली दरवाजे का काम कंप्लीट हो गया। सिर्फ मुझे यहाँ पर बारह लकड़ी प्रोवाइड, अरे हो गया, ये भी ये भी रेडी हो गया। Very nice, very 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 nice. पूरा का पूरा फाइनली बान का काम कंप्लीट। सिर्फ यहाँ पर एक मेटल सुबह में लाकर लगाना है, बाकी जो बचा कुचा सामान है इसका स्टैक बनाओ चुपचाप से, एक जगह बटोर के रख लो, ये मेरे ही काम में आने वाली है चीज़ें बाद में। यार इतनी रात हो गई है बट स्टिल देख रहे हो सच में कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। एक चांद की वजह से देख रहे हो कितनी ज़बरदस्त रोशनी आ रही है, एकदम रिलैक्सिंग लग रहा है। बट ना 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 ना, बाद में रिलैक्सिंग रिलैक्सिंग, अभी चुपचाप से सो जाओ।
Early the next morning.
तो हो चुकी है प्यारी सी सुबह, चुट्टू पुट्टू सा काम बचा हुआ है। गाड़ी लेकर जाकर सिर्फ मेटल लाना और मेटल के साथ में आते आते मैं लेकर आऊंगा दो पिग्स। <laughs> कार के अंदर बहुत जगह है, सीधा कार जाएगी यहाँ से जनरल स्टोर। और एक सेकंड, उनका खाना और पानी का फीडर तो बनाया ही नहीं यार, उसके अंदर बत्तीस प्लैंक्स और लग जाएंगे। ये बत्तीस प्लैंक मैं हार्डवेयर स्टोर से खरीद रहा हूँ, अब मैं लॉक्स के वो बनाने वाला हूँ, ठीक है। पहले काम कर दो, पिक्स को रख लूंगा मैं, मतलब गाड़ी में पहले पिक्स को बिठाते हैं, उसके बाद में फिर देखते हैं कौन सा सामान एक्स्ट्रा और आएगा नहीं आएगा। मेटल तो क्या है कहीं पर भी आ जाएगा, मेटल का इतना ज़्यादा सीन नहीं है। बट जितने हमारे पास में पैसे हैं क्या इसके अंदर आ जाएगा यार, पिक तो आ जाएगा, टेंशन नहीं है इसका। तीन सौ डॉलर ये, तीन सौ डॉलर ये मेल है, ये फीमेल है, ठीक है। एक ये एक ये, ठीक है, दो ये रेडी हो गए। उसके बाद में मेरे को और क्या ऐसी काम की चीज़ है जो खरीदनी ज़रूरी है अभी फ़िलहाल तो लग नहीं रही है ऐसी कुछ। हाँ इनको देने के लिए खाना लगेगा, बट खाना पहले पिग को गाड़ी में बिठाते हैं, उसके बाद में फैसला करेंगे हम कि अपने को क्या करना है। ये दोनों के दोनों पिग ना अपने पास में आ जाएगा भाई। इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। हो गया ये इसके अंदर ट्रांसपोर्ट, सिर्फ ये बची हुई है। तुम भी आ जाओ इधर और तुम भी हो जाओ ट्रांसपोर्ट कार के अंदर, ठीक है। इसके बीच में मेटल तो आ ही जाना चाहिए, मेटल इसके बीच में आ जाएगा। और ये एक बार में जब हट्टे कट्टे होते हैं ना भाई, और इनका हम टाटा बाय बाय करते, इतना पैसा देके जाता है एक पिक, इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा। अभी मेरे को पहले जुगाड़ करना है अनलिमिटेड खाने का, वो जो सीलो वगैरह है, फूड फीडर और वो पानी का जो है विंडमिल, वो अपने को लगा के टेंशन फ्री हो जाना है अभी। क्यों पता है? क्योंकि खाने का फिर टेंशन ही नहीं रहेगा। एक उसकी रेंज होती है बड़ी सी, वो रेंज के अंदर पूरा खाना पानी हर एक चीज़ ना मिलते रहेगा। बार बार मेरे को ये तीस तीस डॉलर पच्चीस पच्चीस डॉलर खर्चा करके ये बैग लाने की ज़रूरत नहीं है, वीट वाले बैग या जो भी खाना है इनका, है कि नहीं। तुम इधर रुको, मैं भी आ रहा हूँ। सिर्फ एक मेटल का स्टैक परचेस करना है। पैसे कितने पड़े? थ्री एटी सेवन डॉलर पड़े। थोड़ा सा कम खर्च करना है यार भाई। दस मेटल देख रहे हो, सौ डॉलर का आ रहा है, ठीक है। अभी फ़िलहाल में क्या ही कर सकते हैं, दस मेटल ये और प्लैंक्स एक दो तीन चार, ठीक है। चार प्लैंक के स्टैक भी परचेस कर रहा हूँ मैं। देखा जाएगा जो भी खर्चा हो रहा है अभी संभाल लेंगे हम, क्योंकि फूड फीडर भी तो बनाना ज़रूरी है। बस मेटल बीच में आ जाए ना तो मस्त काम हो जाएगा। ये हट जाए यार, ये बस बीच में आ जा, आ गया आ गया, इसके ऊपर ये आ जा, ये लकड़ी आ गई ना इसके ऊपर, हो गया अपना काम। ये बाकी के मैं इसके ऊपर एक के ऊपर एक रख कर लेकर चला जाऊंगा। गाड़ी छोटी है ना अभी हमारी, इसलिए दिक्कत हो रही है। एक बार बड़ा ट्रक परचेस कर लेंगे उसके बाद तब आई। और पहले अभी हम कार वो परचेस करेंगे, उसके बाद में फिर आ, गाय वगैरह वो सारी चीज़ें परचेस करेंगे, क्योंकि परचेस कर लेंगे गाय तो लेकर कैसे जाएंगे, पैदल लेकर जाना पड़ेगा अपने को वहाँ तक। फिर अब कितना पैसा है अपने पास? वन फिफ्टी नाइन डॉलर्स। दोबारा से अपने को हंटिंग हंटिंग क्यों, हंटिंग क्यों? अभी ऑयल का पैसा आना बाकी है ना मेरी जान, अभी ऑयल भी तो बिकेगा, ऑयल बिकेगा हबीबी का, और उसके बाद में आएगा बेशुमार दौलत। <laughs> फिर ये जो कच्चा रास्ता है ना, ये कच्चे रास्ते पे मैं सारी मिट्टी हटाकर यहाँ पर नोटे बिछाऊंगा, और अगर कुछ ज़्यादा ही पैसा आ जाएगा तो सोना चांदी अशरफिया <laughs> ये सारा का सारा हम यहाँ पर बिछा देंगे। बट ख्वाबों की दुनिया से बाहर आते हैं। ये है बड़ा वाला फूड थ्रू, ठीक है, ये बड़ा फूड थ्रू इसको एक काम करते हैं, मिडल में लगाएंगे, ना एकदम फ्रंट में ना एकदम बैक साइड, मिडल में लगाएंगे। मिडल में से खाना खाते रहेंगे। अभी के लिए एक सफिशेंट है, एक फीडिंग थ्रू और एक वाटर बॉल। इसमें तो बाल्टी ला ला के पानी डालना पड़ेगा अपने को, बट कोई सीन नहीं, कोई सीन नहीं। I guess सोलह ही प्लैंक लगते हैं ना इसके अंदर। हाँ देखो याद है हमें अभी भी, कोई चीज नहीं भूले हम अभी तक। ना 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 ना, इसके लिए भी सोलह ही प्लैंक लगेंगे। चलो भाई फीडिंग थ्रू और पानी इक्कीस लीटर इसमें और इक्कीस केजी खाना इसमें। बचा कुछ मेटल के लगाते हैं दरवाजा संपल भाऊ। और वैसे अभी बांध की जो फैंस है उसका काम पड़ा हुआ है, ठीक है। उतर जाओ, दोनों के दोनों उतर जाओ। कहाँ भाग के जा रहे हो, डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा इधर आ गया, दरवाज़ा बंद भाई। इधर की खिड़की खोल देता हूँ। फैंस का कौन सा काम पता है, ये जो बांध के आगे हम जो छोटी मोटी फैंस लगाते थे ना, मैं सोच रहा हूँ आगे फ्रंट से लगाऊँ फैंस या फिर इधर बैक साइड से फैंस लगाऊँ, क्योंकि ज़्यादा बड़ी नहीं चाहिए, सिर्फ जानवर ज़्यादा हो जाते हैं जब अपने को ट्रांसपोर्ट करने के लिए वो फैंस काम में आती है। बाकी इतना कुछ खतरनाक उसका सीन नहीं है, ना भी बनाए तो इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। ये अब अंदर घूमते रह गए, खाते पीते रह गए, मज़े करते रह गए। हम करते हैं अब थोड़ी सी साफ़ सफाई, ठीक है। जेरी कैन अपने को भर कर लेके आना है, बट भर कर लाने से पहले ये दोनों मशीनों के अंदर मैं पूरा पूरा तेल डाल देता हूँ। इनकी टंकी तो पहले फुल कर देते ना, हो गई ना इसकी टंकी फुल, वेरी नाइस। बंद हो जा भाई, क्योंकि उसका तेल बाद में काम में आएगा। इसके अंदर कितना तेल है अभी, हाँ इसकी भी टंकी फुल कर देता हूँ, क्योंकि जब जा ही रहे अभी अपन पूरी जेरी कैन और गाड़ी की टंकी फुल करके आते हैं ना, है कि नहीं। देखो दोनों के दोनों रेडी। जो बचा हुआ रॉ मटेरियल है इसको अपने छोटे से जो अभी हमने इजाद किया है वेयर हाउस, उसके अंदर छोड़ते छोड़ते जाते हैं। स्लीपिंग बैग भी गाड़ी के अंदर रख लो इज्जत से। और कोई चीज़ छूट रही है? हाँ ये जेरी कैन पड़ा हुआ है ना भाई, दो दो जेरी कैन है। इसको भी फुल करना है, इसको भी फुल करना है। एक इसके अंदर तेल होगा ना, ये ले गाड़ी की टंकी अब तो फुल हो गई होगी I guess. हाँ देखो फुल हो गई है। ये पूरा सामान ना मेरे कुछ टाइम के बाद में काम में आ जाएगा। कुछ टाइम में क्या, अभी और कोई चीज़ का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर देंगे ना, उसी की मैं अपने को ये पूरा का पूरा काम में आ जाएगा भाई। और एक जेरी कैन ना कोई ऑयल सेंटर पे छोड़ देंगे, ठीक है, कोई ना कोई एक ऑयल सेंटर पर जेरी कैन को छोड़ के आ जाएंगे। ऐसा कोई गलती से चमत्कार हो जाए कि पाँच छः लाख लीटर तेल जमा हो जाए भाई मुफ्त का, बट ऐसे होने वाला नहीं है। Forty four litres, sorry sixty six litre तेल जमा हो चुका है और फोर्टी फोर लीटर भाई वो है। अरे रे रे रे, हो गया हो गया हो गया हो गया। ये लो, अरे और सोलह लीटर जमा हो गया क्या?
नहीं बचा हुआ ये तो। अरे हो गया भाई चांदी आज के दिन, तुम खाली प्रॉफिट देखना आज के बस, आज के दिन बस तुम प्रॉफिट देखो। वैसे तेल बचा हुआ है इधर और टंकी फुल करके चले जाते हैं, क्योंकि अभी जेरी कैन तो हम भरने ही वाले हैं कि नहीं। हो गई पचास लीटर हो गया। चलो तुम काम करते रहना, रुकना नहीं, कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें रुकने की। अब प्रॉफिट करने में मज़ा आने वाला है। और हार्डवेयर स्टोर बेचो या जनरल स्टोर बेचो, ऑयल का प्राइस सेम ही मिल रहा है, कुछ ऐसे खतरनाक नहीं मिल रहा। दोनों जगह सेम ही है तो कहीं पर भी बेच सकते हैं। बट सारा ऑयल एक साथ बेचेंगे, मजा उसके है, पैसे वसूल सारे ऑयल एक साथ बेचने के है। देखा, बस हमने थोड़ा सा सब्र से काम लिया और हमारे पास में कितना पैसा आ गया। ज़्यादा बैंक के चक्कर में जाने की ज़रूरत ही नहीं। अगर मैं लोन ले लेता ना तो कितना सारा इंटरेस्ट तो बैंक को भरना पड़ता। बट हमने थोड़ी सी मेहनत की, स्मार्ट वर्क किया और ऐसा समझ लो सारे बिजनेस ऑलमोस्ट मुफ्त के अंदर ही खड़े किए, क्योंकि हमारा जो मेन प्रॉफिट था वो आया है हंटिंग से। बस यहाँ पर भी सेम ऑयल जमा हुआ है या फिर यहाँ का क्या सीन है? 65 लीटर, एक लीटर ज़्यादा है भाई तेल इधर। अरे भाई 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 रिलैक्स भाई रिलैक्स। मैं पूरा एक साथ बेचूं या फिर ना बेचूं, ऐसे समझ लो एक दिन में यहाँ पर जमा हो रहा है तेल 65 लीटर एक जगह, 65 लीटर दूसरी जगह, मतलब 130 लीटर ऑयल हम दिन में बना रहे हैं बिना कुछ किए, ठीक है। अरे आराम से आराम से चल ले, आराम से चल ले, गाड़ी के अंदर तेल है, ब्लास्ट हो जाएगी गंदी वाली। अबे इतनी गंदी क्या स्लाइड हो रही है। तो अब बारी है सच जानने की कि हम कितना पैसा बनाने वाले हैं टोटल 130 लीटर पेट्रोल का या गैस का। आ, ओके 500 रुपये यहाँ से, 160 यहाँ से, 500 यहाँ से, 150 यहाँ से, टोटल 1310 डॉलर्स हम सिर्फ ऑयल बेचकर, मगर मतलब बगैर कुछ काम किए, कुछ भी नहीं, ठीक है, कुछ मेहनत का काम नहीं किया हमने। हम सिर्फ हमारा बान का काम कर रहे थे, मुर्गियों के अंडे जमा कर रहे थे, खाना दिया, पानी दिया, बस इतना काम किया। और उसके बदले में अपन ने कितने पैसे कमाए, तेरह सौ रुपये बगैर कुछ काम करके। यही होता है एसेट का पावर भाई। इसके अंदर तो मैं ढेर सारा खाना, बहुत सारी चीज़ें, अब अब चेन सॉ भी जो हमारी है उसको तो हम यूज़ करेंगे, बट उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाले, या फिर देखेंगे यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी करेंगे। बाकी अगर टाइम बचाना हो तो प्लैंक्स वगैरह वो सीधा खरीद कर एक बारी में लेकर आ जाएगा, टेंशन ही नहीं। अभी जो मेरे पास में एक बैग पड़ी हुई है, मैं वो एक बैग ना पिक को दे दे रहा हूँ खाना, क्योंकि उनके पास में कुछ भी खाना नहीं है ना। इनके पास में तो, ओह इनके पास में भी खाना नहीं है, मतलब खाना मेरे को पहले जाकर लेकर आना पड़ेगा, उसके बाद बाकी सारी चीज़ें करनी पड़ेगी, ठीक है। पानी तो है, पानी ये लोग थोड़ा सा कम पीते हैं, थोड़ा सा और क्रॉस चेक कर लेता हूँ यार एक बार, शायद से अंदर अंडे दिए हो बहुत सारे, मज़ा आ जाएगा। बट ना, इधर एक सेकंड, इधर एक ही अंडा दिया है, बाकी टट्टी पड़ी हुई है। तीन यहाँ पर है, चौथी यहाँ पर, पांचवा इनका पति यहाँ पर। चलो ठीक है, थोड़ा सा पहले जाकर आराम करते हैं, उसके बाद में जाकर ना पिग्स का खाना और पानी दोनों लेकर आ जाएंगे। तो यस, ये था आज का प्यारा सा एपिसोड। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और नए आए हो चैनल पे एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे बड़े बड़े गेम प्लेस लाता रहता हूँ। बाकी अपडेट्स के लिए Instagram पर फॉलो कर सकते हो, सारी चीज़ों का लिंक तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेक ज़रूर करना। और मिलता हूँ मैं आप सभी से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you.